Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित समस्त प्रतियोगी परीक्षाएं जैसे कि RAS first grade, second grade, REET, Rajasthan police constable, SI, ग्राम सेवक, Patwar, Rajasthan high court, LDC एवं अन्य सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए Rajasthan Gk की क्विज स्टार्ट की गई थी, जिसमें अपनी दोस्तों बासठ क्विज है वो कंप्लीट हो चुकी है। आज दोस्तों इसमें तिरसठ नंबर की क्विज है। प्रत्येक क्विज के अंदर आपको 40 प्रश्न दिए जाते हैं जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण होते हैं। दोस्तों अगर आपने इन प्रश्नों को, यानी कि दोस्तों करीबन 2500 प्रश्न अगर आपने नहीं देखे हैं Rajasthan Gk Quiz के, तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Rajasthan Gk Quiz के नाम से। तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें और रोजाना हमारे साथ में चलते रहिए। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। आज अपनी तिरसठ नंबर की क्विज है, ठीक है। देखिए दोस्तों, गोराधाय ने राजस्थान के किस शासक को बचपन में मुगलों से बचाने में वीर दुर्गादास की सहायता की थी? तो यहाँ पे देखिए दोस्तों कि गोराधाय ने राजस्थान के किस शासक को बचपन में मुगलों से बचाने में वीर दुर्गादास की सहायता की थी? तो वो की थी दोस्तों अजीत सिंह की सहायता की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, रानी पद्मिनी का संबंध किस रियासत से था? तो दोस्तों आप सभी को पता है कि 1303 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी ने मेवाड़ पर आक्रमण किया था। उस समय शासक था रतन सिंह और उनकी पत्नी का नाम था दोस्तों रानी पद्मिनी। तो इसका A number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, राजस्थान के इतिहास में हाड़ी रानी के नाम से प्रसिद्ध वीरांगना सतरानी कौन थी? तो हाड़ी रानी के नाम से किसे जाना जाता है? तो सबको पता होगा दोस्तों, वो है दोस्तों देखिए चूंदावट माने सेनानी सर काट दियो छतरानी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सहल कंवर, ठीक है। तो इसमें डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, नारायणी देवी वर्मा द्वारा 1944 ईस्वी में महिला शिक्षा के लिए भीलवाड़ा में किस संस्था की स्थापना की गई? नारायणी देवी वर्मा द्वारा 1944 ईस्वी में महिला शिक्षा के लिए भीलवाड़ा में किस संस्था की स्थापना की गई? तो ये कौन सी संस्था की स्थापना की गई? तो दोस्तों भीलवाड़ा में महिला आश्रम की स्थापना की गई। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा, महिला आश्रम। नेक्स्ट है, राजस्थान महिला परिषद की स्थापना किसने की थी? राजस्थान महिला परिषद की स्थापना किसने की थी? तो यह की थी दोस्तों शांता त्रिवेदी ने। शांता त्रिवेदी ने राजस्थान महिला परिषद की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन तेरह ताली नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है? तो दोस्तों तेरह ताली नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना का मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, तो वो कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबको पता होना चाहिए दोस्तों।
देखिए तेरह ताली नृत्य है, ये रामदेव जी के मेले में किया जाने वाला कामड़िया पंथ की महिलाओं द्वारा यह नृत्य किया जाता है, ठीक है। इसमें दोस्तों टोटल तेरह मंजीरे इस इस तेरह ताली नृत्य में यूज में लिए जाते हैं। जैसे कि जैसे इसमें बताऊं कि नौ मंजीरे तो दाएं पैर पर और दो मंजीरे कोहनियों के पास बांधकर और दो मंजीरे हाथ में लेकर, यानी कि नौ और दो ग्यारह और ग्यारह और दो तेरह, टोटल तेरह मंजीरे यूज किए जाते हैं इस तेरह ताली नृत्य में। और इसकी जो मुख्य कलाकार है वो है दोस्तों इसमें कौन सी, मांगी बाई, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर का ऑप्शन मांगी बाई। नेक्स्ट है, स्वतंत्रता सेनानी सावित्री देवी भाटी किस रियासत से संबंधित है? तो देखिए जो भाटी वंश है वो दोस्तों या तो जोधपुर में या जैसलमेर में या बाड़मेर में या बीकानेर क्षेत्र में ये भाटी वंश राजपूत होते हैं, ठीक है, ये वहाँ पर पाए जाते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए कि सावित्री देवी भाटी किस रियासत से संबंधित थी, तो यहाँ पे देखिए भरतपुर, कोटा, जयपुर, ये तीनों तो गलत हो गए, जोधपुर इसका राइट आंसर हो जाएगा। ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर है। नेक्स्ट है, आगे देखिए, वह राजपूत रानी जिसने अपने सैकड़ों अनुयायियों के साथ अलाउद्दीन खिलजी के 1303 ईस्वी में चित्तौड़गढ़ पर कब्जा करने पर जोहर कर लिया था, वह थी। तो दोस्तों 1303 ईस्वी में मैंने अभी आपको बताया कि अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़गढ़ पर आक्रमण किया था, तो उस समय सैकड़ों रानियों ने दोस्तों और दासियों ने दोस्तों जोहर कर लिया था, यानी कि आग में कूद गए थे वो, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उनका नेतृत्व किसने किया था, तो वो है रानी पद्मिनी ने, तो इसका सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों इसमें देखिए राजस्थान के कोली समाज की वीर बालिका झलकारी बाई के स्मारक से संबंधित जिला है। राजस्थान के कोली समाज की वीर बालिका झलकारी बाई के स्मारक से संबंधित जिला है, तो वो कौन सा है? वो है दोस्तों इसमें अजमेर। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, वागड़ की बा के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों वागड़ की बा के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबको पता होना चाहिए दोस्तों, वागड़ की बा किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है दोस्तों किसे? तो मणि बहन पांड्या को दोस्तों वागड़ की बा के नाम से जानते हैं। आगे देखिए दोस्तों इसमें आमेर में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण किसने करवाया? आमेर में जगत शिरोमणि मंदिर का जो निर्माण है वो दोस्तों किसने करवाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है रानी कनकावती ने दोस्तों आमेर में जगत शिरोमणि मंदिर का निर्माण करवाया।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, राजस्थान की मरु कोकिला के नाम से कौन प्रसिद्ध है? राजस्थान की मरु कोकिला के नाम से कौन प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों मरु कोकिला, तो वो है अल्लाह जिला बाई। कौन है? अल्लाह जिला है बाई। इन्होंने दोस्तों आपने गाना सुना होगा केसरिया बालम आओ नी पधारो मारे देश, ठीक है, इन्होंने ये मांड राग में गाया था। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। नेक्स्ट है, मूसी महारानी का संबंध राज्य की किस रियासत से था? तो दोस्तों मूसी महारानी का जो संबंध है वो कौन सी रियासत से था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है अलवर रियासत से संबंध था मूसी महारानी का, मूसी महारानी की छतरी है वहाँ पर, ठीक है। तो इसका right answer A number option सही उत्तर। नेक्स्ट है, राजस्थान की प्रथम महिला पत्रकार कौन थी? तो राजस्थान की प्रथम महिला पत्रकार है वो कौन थी? तो वो है सुजा राजपुरोहित। सुजा राजपुरोहित ये राजस्थान की प्रथम महिला पत्रकार थी। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, जानकी देवी बजाज ने अपनी आत्मकथा किस नाम से लिखी? जानकी देवी बजाज ने अपनी आत्मकथा किस नाम से लिखी? तो ये लिखी थी दोस्तों मेरी जीवन यात्रा के नाम से। डी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर। नेक्स्ट है, जोधपुर की स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने केसरिया साड़ी पहनकर महिलाओं के सत्याग्रह दस्ते का नेतृत्व किया। जोधपुर की स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने केसरिया साड़ी पहनकर महिलाओं के सत्याग्रह दस्ते का नेतृत्व किया, उनका नाम क्या था? उनका नाम था दोस्तों वो है महिमा देवी किंकर। महिमा देवी किंकर। इन्होंने दोस्तों केसरिया साड़ी पहनकर महिलाओं के जो सत्याग्रह का जो दस्ता था उसका नेतृत्व किया था, ठीक है। ये number option right answer. Next है, निम्न में से कौन राजस्थान की प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी थी? तो राजस्थान की प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? तो उसका नाम है दोस्तों देखिए किशोरी देवी, दुर्गावती देवी और नारायणी देवी वर्मा, ये तीनों ही है, ये प्रसिद्ध महिला स्वतंत्रता सेनानी थी। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, बीकानेर की स्वतंत्रता सेनानी जिन्होंने दूधवा खारा आंदोलन का नेतृत्व किया। तो दोस्तों दूधवा खारा आंदोलन का नेतृत्व है वो किसने किया? तो ये किया था दोस्तों खेतूबाई ने, ठीक है, किसने? खेतूबाई ने। तो इसका राइट आंसर डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, खेतूबाई। नेक्स्ट है, भारत की डिस्कस थ्रो की राष्ट्रीय महिला विजेता जो राजस्थान से है। तो दोस्तों भारत की डिस्कस थ्रो की राष्ट्रीय महिला विजेता जो राजस्थान से है तो उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है दोस्तों कृष्णा पूनिया, और ये वर्तमान में विधायक है और फिलहाल में दोस्तों इनके ऊपर सीबीआई केस चल रहा है, क्योंकि दोस्तों एक बिश्नोई थे जो पुलिस अधिकारी थे, उन्होंने सुसाइड कर लिया था, ठीक है, और वो आप बाकी आपको पता होगा। A number option right answer. Next है, महात्मा गांधी की मानस पुत्री के रूप में किसे जाना जाता है? महात्मा गांधी की मानस पुत्री के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये जाना जाता है दोस्तों किसे? तो ये है सत्यभामा को जाना जाता है। तो इसका right answer B number option. Next है, राज्य की पहली महिला कौन थी जिसे उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पद्म विभूषण अलंकरण प्रदान किया गया था? राज्य की पहली महिला कौन थी जिसे उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में पद्म विभूषण अलंकरण प्रदान किया गया था? तो ये किया गया था किसे? तो ये जानकी देवी बजाज को दिया गया था पद्म विभूषण पुरस्कार। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ए नंबर का ऑप्शन जानकी देवी बजाज। नेक्स्ट है, महिला मंडल किस प्रजामंडल की सहयोगी संस्था थी? महिला मंडल किस प्रजामंडल की सहयोगी संस्था थी? तो ये थी दोस्तों किसकी? तो ये बांसवाड़ा प्रजामंडल की सहयोगी संस्था थी। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, प्रजामंडल आंदोलन की स्वयं सेविका जिन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस में महिलाओं के समुचित विकास के लिए उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद की स्थापना की। प्रजामंडल आंदोलन की स्वयं सेविका जिन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस में महिलाओं के समुचित विकास के लिए उदयपुर में राजस्थान महिला परिषद की स्थापना की, तो किसने की? तो ये की थी दोस्तों शांता त्रिवेदी ने। C number option right answer. आगे देखिए, वागड़ की मीरा के नाम से प्रसिद्ध भक्त कौन थी? वागड़ की मीरा के नाम से प्रसिद्ध भक्त कौन थी? तो उसका नाम है दोस्तों वो है Gauribai. A number option right answer हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जल्दीबाजी मत करना कि आप सोचो कि मैं जल्दी जल्दी से पाँच दस मिनट में सारे क्वेश्चन पढ़ लूँ, तो ऐसे मत करना, आपको कुछ याद नहीं होगा। पहले आप आराम से प्रश्न पढ़िए, फिर चार ऑप्शन को देखिए, फिर जल्दी से दोस्तों मन में उत्तर सोच लेना। इतना समय तो मैं आपको देता हूँ, ठीक है। तो आपको प्रश्न पूरे देखने हैं और रोजाना मेरे साथ में चलते हैं, चलना है। देखिए दोस्तों, अभी तक अपने जो आज अपनी तिरसठ नंबर की क्विज है, अब आप खुद सोच सकते हैं कि ये तिरसठ नंबर की क्विज है तो कितने प्रश्न अभी तक कंप्लीट हो चुके हैं। तो देखिए साठ इंटू चालीस आप करेंगे तो दोस्तों करीबन चौबीस सौ प्रश्न राजस्थान जीके के तो ये कंप्लीट हो गए, ठीक है। और आज अपने चालीस प्रश्न और पढ़ लेंगे और अस्सी प्रश्न पहले पढ़ चुके हैं ये इकसठ और बासठ में, तो करीबन पच्चीस सौ बीस प्रश्न हो जाएंगे। अगर दोस्तों आपने इन प्रश्नों को नहीं देखा तो इनको ज़रूर देखिए, क्योंकि ये प्रश्न है वो बहुत ही शानदार लेवल के प्रश्न हैं। और दोस्तों आप देखोगे तभी पता लगेगा, जल्दीबाजी मत करना। अगर आप पीछे हैं, नए जुड़े हैं, तो दोस्तों आप रोज़ाना की पाँच सात पाँच सात क्विज है वो रोज़ाना की देख के और सात आठ दिन में आ, आप हमारे साथ में रोजाना चलते रहेंगे। ज़्यादा समय नहीं लगेगा, पंद्रह से बीस मिनट का समय लगेगा। आप चालीस क्वेश्चन राजस्थान कला संस्कृति के देखिए, चालीस क्वेश्चन राजस्थान ज्योग्राफी के देखिए और चालीस क्वेश्चन है वो दोस्तों मिक्स में देखिए, ठीक है। तो इससे क्या है कि राजस्थान जीके है वो आपका पूरा कवर हो जाएगा, एक भी प्रश्न आपका गलत नहीं होगा। पच्चीस नंबर प्रश्न है, राज्य की प्रथम महिला जो राज्य की मुख्य सचिव रही, राज्य की प्रथम महिला जो राज्य की मुख्य सचिव रही तो वो कौन थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है कुशाल सिंह। ये दोस्तों राज्य की प्रथम महिला मुख्य सचिव थी राजस्थान की, ठीक है। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, बिजोलिया व बेंगू किसान आंदोलन में महिलाओं का नेतृत्व किसने किया था? बिजोलिया व बेंगू किसान आंदोलन में महिलाओं का नेतृत्व किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों अंजना देवी चौधरी ने। किसने किया था? अंजना देवी चौधरी ने महिलाओं का नेतृत्व किया था। C number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में कलकत्ता में अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला सम्मेलन का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया था? उन्नीस सौ तैंतीस ईस्वी में कलकत्ता में अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला सम्मेलन का आयोजन किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो ये किया गया दोस्तों जानकी देवी बजाज की अध्यक्षता में। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किशोरी अमोनकर का संबंध जयपुर के किस संगीत घराने से है? किशोरी अमोनकर का संबंध जयपुर के किस संगीत घराने से है? तो ये संबंध है दोस्तों कौन से संगीत घराने से? तो ये है अल्लादिया खां अतरौली घराना से। तो इसका A number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, केसरी सिंह बारहठ की पोत्री जो देश की पहली महिला जिला प्रमुख बनी। केसरी सिंह बारहठ की पोत्री जो देश की पहली महिला जिला प्रमुख बनी, उनका नाम क्या है? उनका नाम था दोस्तों वो है नगेंद्र बाला। तो इसका B number option right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, नारायणी देवी वर्मा ने महिला आश्रम की स्थापना कहाँ की थी? तो कहाँ पर की थी? तो थोड़ी देर पहले मैंने आपको बताया था दोस्तों, भीलवाड़ा में की थी नारायणी देवी वर्मा ने महिला आश्रम की स्थापना। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, महिला मंडल का गठन किसने किया था? तो महिला मंडल का गठन है ये दोस्तों विद्या भवन भावसार ने किया था। विद्या भवन भावसार ने महिला मंडल का गठन किया था। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, बीकानेर प्रजामंडल के संस्थापकों में से एक जिनकी मृत्यु 1940 ईस्वी के व्यक्तिगत सत्याग्रह के दौरान हुई। बीकानेर प्रजामंडल के संस्थापकों में से एक जिनकी मृत्यु 1940 के व्यक्तिगत सत्याग्रह के दौरान जेल में हुई, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों लक्ष्मी देवी आचार्य। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आगे देखिए, अलवर किसान आंदोलन 1925 से संबंधित महिला है। अलवर किसान आंदोलन 1925 से संबंधित महिला है तो वो कौन है? तो वो है दोस्तों सीता देवी। सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी के जयपुर प्रजामंडल के अधिवेशन की अध्यक्षता निम्न में से किस महिला ने की? तो दोस्तों जयपुर प्रजामंडल के अधिवेशन की अध्यक्षता निम्न में से किस महिला ने की? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों जानकी देवी बजाज ने। डी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगे देखिए, सुमेलित कीजिए, एक तरफ है राजवंशी महिला, दूसरी तरफ है पति का नाम। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, रानी पद्मिनी के पति का नाम क्या था? रतन सिंह, ठीक है। और संयोगिता के पति का नाम क्या था? वो है पृथ्वीराज चौहान। और मरियम उज्जमानी के पति का नाम था दोस्तों अकबर। ये मरियम उज्जमानी की उपाधि दी गई थी, ठीक है। और हाड़ी रानी जो महिला थी उनके पति का नाम था सरदार चूड़ावत रतन सिंह, ठीक है। और हाड़ी रानी सहल कंवर को बोलते थे, ठीक है। तो इसमें सारे के सारे सही सुमेलित हैं, एक दो तीन चार इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए, गायिकाओं और उनके महाराजाओं को सुमेलित कीजिए, यानी कि कौन-कौन सी गायिका कौन-कौन सी, कौन से महाराजा के समय थी, ठीक है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे चंचल राय और रामजोत ये गायिका है, ये दोस्तों किसके समय थी? तो ये थी दोस्तों महाराजा भीम सिंह के समय। और सेज सुख रतनजोत ये जो महिलाएँ हैं, ये गायिकाएँ हैं, ये दोस्तों किसके समय? तो महाराजा अभय सिंह के समय थी। और हरजोत फुलेराय ये दोस्तों महाराणा तख्त सिंह के समय, और नैन कमल हुलास राय ये दोस्तों महाराजा जसवंत सिंह के समय की थी, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक चार दो तीन, यानी कि सी नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन तेरह ताली नृत्य की प्रसिद्ध नृत्यांगना है? तो मैंने अभी आपको बताया था थोड़ी देर पहले ही, ठीक है, वो है मांगीबाई। बी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, राजस्थान की पहली किन्नर यानी कि ट्रांसजेंडर Police कांस्टेबल गंगा कुमारी किस जिले से संबंधित है? तो दोस्तों ये Police कांस्टेबल गंगा कुमारी है, ये किन्नर है और ये कौन से जिले से संबंधित हैं? तो ये जालोर जिले से संबंधित हैं। सी नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब उनसे नाराज था? मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह के कारण औरंगजेब उनसे नाराज था? तो वो है चारुमती। ये किशनगढ़ की राजकुमारी थी चारुमती, और इनसे विवाह करना चाहता था औरंगजेब, लेकिन चारुमती है ये औरंगजेब से विवाह नहीं करना चाहती थी। तो दोस्तों इन्होंने विवाह का प्रस्ताव, प्रस्ताव है वो मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के पास में भेजा और राज सिंह ने फिर चारुमती से विवाह कर लिया। इसकी वजह से औरंगजेब है वो उनसे नाराज था। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। आगे देखिए, राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की पहली महिला कौन थी? तो पहली महिला का नाम क्या है?
तो वो है दोस्तों अंजना देवी चौधरी। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा। तो दोस्तों ये मैंने आज आपको जो तिरसठ नंबर की जो क्विज है वो मैंने आज आपको कंप्लीट करवा दी है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सॉरी तिरसठ नंबर की क्विज कंप्लीट करवा दी। और अगर आपने बासठ क्विज पिछली अगर नहीं देखी है तो आप प्ले लिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा Rajasthan Gk Quiz के नाम से, तो आप वहाँ जाके सारी की सारी क्लासें हैं वो जरूर देखें। Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और शेयर भी जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।